गुड इवनिंग दोस्तों, हिंदी व्याकरण के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जो हर एग्जाम में लगभग पूछे जाते हैं। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, आध्यात्मिकता शब्द में उपसर्ग प्रत्यय है। आध्यात्मिकता शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय बताना है, तो इसका बी ऑप्शन सही है, अधि इक कॉमा ता। उपसर्ग मूल शब्द के आगे लगता है और प्रत्यय मूल शब्द के पीछे लगता है। चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। पैर शब्द का समानार्थी नहीं है। पैर का समानार्थी अर्थात पर्यायवाची नहीं है। चरण पैर का पर्यायवाची है। पैर का पर्यायवाची पग भी है। पैर का पर्यायवाची पद भी है, लेकिन नव नहीं है। तीसरे प्रश्न पर चलते हैं। शेष शब्द से भिन्न शब्द पहचानिए। ऑप्शन नंबर ए सत्यवादी, बी सत्कर्म, सी सद्गुण, डी सदगति। तो ये सत्कर्म, सद्गुण, सदगति ये तीनों सेम हैं, लेकिन सत्यवादी जो है एक विचारधारा है। प्रश्न नंबर चार, समास की दृष्टि से शेष से भिन्न पद हैं। मिलना जुलना, खान पान, अपनी अपनी, रहन सहन। इसमें जो है सी ऑप्शन सही है। पांचवा प्रश्न देखते हैं। निस्वार्थ शब्द का विपरार्थी शब्द है। निस्वार्थ का विपरार्थी अर्थात विलोम शब्द है। ऑप्शन नंबर सी स्वार्थी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, कौमुदी का पर्यायवाची है। कौमुदी का पर्यायवाची चांदनी है। क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। भौरा का सही पर्यायवाची शब्द है। भौरा का सही पर्यायवाची या समानार्थी शब्द है कुंज, आली, भ्रमर, खद्यो, खद्योत। भ्रमर जो है भौरा का सही पर्यायवाची शब्द है। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। बागेश्वरी का पर्यायवाची है। बागेश्वरी जो है सरस्वती को कहते हैं। इसमें जो है शारदा, शारदा भी सरस्वती का ही पर्यायवाची शब्द है, बागेश्वरी या सरस्वती का। ऑप्शन नंबर बी सही है। क्वेश्चन नंबर नौ पे चलते हैं। अनल का पर्यायवाची है नलकूप, अनिल, अग्नि, धूमिल। तो अनल मीन्स होता है अग्नि, ये अनल जो है अग्नि का पर्यायवाची है। नाहर का पर्यायवाची कौन सा है? नाहर, नाहर का पर्यायवाची में दिया है ऑप्शन ए नदी, व्याघ्र, सरिता, शेर। तो नाहर मीन्स होता है शेर।
हम सभी हम सभी क्वेश्चन को अच्छे से डिस्कस करेंगे जितने भी एग्ज़ाम में महत्वपूर्ण आते हैं। ये जितने भी क्वेश्चन हमने अभी तक ये डिस्कस किया है, ये किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। दस प्रश्नों पर बात किए हैं, ये आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, यदि उसमें हिंदी व्याकरण है तो आपको ज़रूर इससे मदद मिल सकती है। ओके गाइस, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।